नमस्कार मैक और आप देख रहेंगा माँ टाइम्स न्यूज आए नजट डालते राजधाने की बड़ी खबरों पे हमारे समवादादा की एक विशेश रिपोर्ट मैं सुर्य कुमार पांडे आज यहां पर डाक्टर शशिकांग जैन जी की जो विनियांजल सभा आयोजित की गई है उनकी स्मृति में उसमें बतावर मुख्यातितु पस्षित हुआ हूँ मैं डाक्टर शशिकांग जी से व्यक्तिकत रूप से जुड़ा रहा हूँ और उनके पूरे परिवार से मेरा एक बहुत पुराना संबंध है डाक्टर शशिकांग जैन को लोग उस रूप में नहीं जानते जिस रूप में हम उन्हें जानते हैं जैन समाज के लिए उन्होंने इतिहास के प्रिष्ठों से ऐसे ऐसी बातें निकालकर समुख रखी हैं जो आज के समय में पटनीय हैं और उधरनीय हैं उनके भीतर एक अन्वेशी व्यक्तित्त था विद्वान कुरुष थे पुर्जा संपन्न थे भले ही वह अपने जीवन के नब्वेवें बसंत की और अग्रसर हो रहे थे तब भी उनकी उर्जा और उनके कारे की ललक नई पीड़ी के लिए फ्रेणा देने वाले उनके तो प्रमुक कारे यहां मैं उल्लेख करना चाहूँगा जो उन्होंने बहुत सारे सोदकारी किये हैं और जो उन्होंने जैन धर्म तथा दूसरे धर्मों के जो बाते हैं जो कहीं इतिहास की पड़तों में चली गई उन्हें खोला है इसके साथ ही उनके पिता श्री ने जो एक सोद के पत्र का आरंब की थी सोधादर्श के नाम से जो जैन समाज के और उस धर्म के विशे में बताती है उसके वे मात्र छे अंक निकाल पाए थे लेकिन आज उसके नबेवें अंक का विमचन हुआ है तो ये पूरी आत्रा तक यानि नवासिवें अंक तक ड़क्टर शेशिकांद जी इससे और इसके संपादन से जुड़े रहे और इतनी जानकारी पूर्ण लेक और सामगरियां वे उसमें प्रकासित किया करते थे कि उनको पढ़े बिना रहा नहीं जा सकता था किन्तु एक पक्ष उनका और भी था और वह पक्ष था एक साहितिक पक्ष जो वह लखनव के बहुत सारे साहितिकारों से भी जुले हुए थे और उनकी कहानियां कहिता हैं लेखाद भी सोधा दर्श में प्रकासित किया करते थे इसके साथ ही उनकी जो महतुपुर्ण पुस्तक और अंतिम पुस्तक मैं कहता हूँ आई है वह नारत के संवाद है जो एक यंग लेखों का संग्रह ह है यह कहूँगा कि पूरा एक डाकुमेंटरी है जिसमें राजनीती से लेकर समाज की बिडंबनाओं को अंकित किया गया है मैं आज के इस अवसर पर ऐसे पुने पुरुष ऐसे प्रज्ञान पुरुष ड़क्टर सशी कांत जैन जी को साधर सद्धान्य अर्पित करता हू जैन डाक्टर सशी कांत जी के सिस्यों में मेरी गिंती हो सकती है क्योंकि 1988 में जब मैं लखनव में आया तब ही से मैं उनके संपर्क में रहा और जैसा हमारे बक्ताओं ने बताया कि वो फोन के माध्यम से हम लोगों को बहुत चर्चा करते थे और उगदेश दिया करते थे प्राया वो जब भी फोन करते थे तो पहले पूछ लेते थे कि आपके पास समय है कि नहीं बात करने का तो हम लोग उनको कहते थे कि बड़े मज़े से बात करिए और उनको अपनी बात बताईए और वो कोई न कोई बिंदू पर चर्चा करते थे खास करके हम उसको कह सकते ह निर्वीक पत्रकारिता जैसे हम लोग कवीर के वारे में सुनते आए हैं कि जो घर फूंके आपना खड़े चले हमारे साथ तो उस तरह से कोई लोब छोड़ करके उनकी पत्रकारता के साथ चला जा सकता था मैं भी एक-दो पत्रकाओं का संपादक रहा हूं और इसलिए व तो हम लोग डरते दें कि निर्विक्ता आन फेल एक मन में भय होता था कि अगर इस तरह कि हम लोग निर्वीक हो जाएंगे तो पता नहीं किसी से कोई लाव कोई उनको लालच नहीं थी कि हमको किसी तरह का सम्मान मिल जा या कोई पुरुसकार मिल जाएं वो अपनी बात कहने में कभी कर संकोच नहीं करते थे एक दो पुस्टकें भी मैंने उनकी प्रकासित करवाई जब उन्होंने चर्चा की बाबुजी की जोदीव सा करण इसनी पापूलर किताब और दूसरा सौभाग मेरा यह भी था कि लखनव जोतिव साजी के नाम से जाना जाता था जैन समाज में और इतिहास विद्ध के नाम से भी जाना जाता था जैसे हमारे आप सिद्ध परंपरा हैं कि धर्म की द्रिष्टी से यह विद्वान है द्रिष्टी से अमग बिद्वान है तो इतिहास के घराने के लुक में हम इसको इस परिवार को कह सकते हैं और वह परंपरा अभी भी आंगे चल रही है क्योंकि पहले दो भाई लोग थे जोति प्रिसाज जी और अजित प्रिसाज जी फिर ससी कान जी रमा कान जी अब तो कि एक काम बढ़ेगा और उनोंने अपने को जेन समाज तक सीमित नहीं रखा पहले तो वह जैन लिखते थे नाम के आंगे लेकिन बाद में वह ससी कान जी लिखते थे जेन सब्दों भी निखते थे और उनका जो चिंतन था वह किसी एक समाज के लिए नहीं था पूरे समाज के लिए था कभी-कभी मैं खोज करता था उन तो मुझे बड़ा आश्चर होता था कि वो किसी भी पार्टी के से जुड़े नहीं थे और सब की आलोचना करते थे गुणदोस के अधार प siitä अगर उनको लगता करने में आलोच ना करने में बिलकुल संखोच नहीं करते थे तो ऐसा ब्यक्ती मिलना बहुत ही दुरलब है आज के समाज में मुझे एक और आश्चर हो रहा था कि हम लोग जोती निकुझ में हर साल एक कार्कम किया करते स्त्वात का थिजसे हुआ को पांड़े उसे कारणांगंगुन है तो इस तरह जोत्य कुझ्यमें है पार्थ होना छाहिए ता मेरे मन में आइक प्र स्था लेकिन उसका जो दूसरा उद्डेष्ह पद्रकारिता के छेत्र में उनकी बात जानी चाहिए यह तभी संभाव थी जब इस तरह के मंच में आज हम लोग पस्तित हुए हैं तो यह मैं समझता हूं कि यह आयोजंग बहुत सफाल होगा और पत्रकार लोग तो एक सोद प्रवंध भी लिख साकते हैं जो उनकी जो दृष्टियां हैं हमारे मार्य दर्शन की वह उनके लिए एक सोद प्रवंध में भी हो सकता है यहीं मेरा उनके प्रती सच्ची विन्यांजली होगी कि उनके जो गोने हैं उनको हम लोग आगे बढ़ाए